वीडियो के स्टार्ट में हमें चारों भाइयों को दिखाया जाता है जो ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं। उनका सबसे बड़ा भाई उन्हें कहता है कि जल्दी करो नहीं तो लेट हो जाओगे। इनके बड़े भाई का नाम युजुकी हयातो है जो तेईस साल का है और एक techer है। उससे छोटे का नाम युजुकी मिकातो है जो तेरह साल का है। और फिर चौथे नंबर वाले को दिखाया जाता है जिसका नाम युजुकी गाकुतो है जो अभी प्राइमरी स्कूल में है। उसके बाद तीसरे बेटे को दिखाया जाता है जो युजुकी मिनातो है जो बारह साल का है और अभी फर्स्ट ग्रेड में है। हमें एपिसोड में बताया जाता है कि इन चारों के पेरेंट्स कुछ साल पहले मर जाते हैं, जिसकी वजह से ये सब अकेले हो जाते हैं। सब अपनी life में आगे बढ़ रहे होते हैं, लेकिन मिनातो अपनी life से खुश नहीं होता। हयातो मिनातो से कहता है कि तुम अपना लंच कर लो, अभी आठ नहीं बजे हैं। वहीं मिकातो आता है और कहता है मैंने कपड़े धो दिए हैं, अब बस उन्हें सुखाना है। मिनातो कहता है ये काम मैं कर देता हूँ, लेकिन हयातो कहता है कि तुम गाकुतो को स्कूल छोड़ने जाओ। गाकुतो कहता है कि चलो मेरे साथ। मिनातो कहता है कि क्या मैं तुम्हें स्कूल छोड़ने जाऊं? तो गाकुतो कहता है क्या मैं बड़ा हो गया हूँ। वहीं उन्हें मिकातो देखता है और उन्हें बाय करता है। वहीं एक लड़की और एक लड़का बाहर निकलते हैं। एक गाकुतो का क्लास फेलो होता है और एक मिनातो की। एक का नाम वाको है तो दूसरी का नाम उडो है। उडो मिनातो के साथ जा रही होती है और कहती है मैं अपना मैथ्स का होमवर्क भूल गई हूँ। तो वहीं मिनातो को भी याद आता है कि मैं भी अपना होमवर्क भूल गया हूँ। दोनों कहते हैं कि फौरन स्कूल में जाते ही नकीडो से काम ले लेंगे। नकीडो एक ब्रिलियंट स्टूडेंट है। उडो और मिनातो नोट्स कॉपी कर रहे होते हैं तो नाकिडो कहता है कि तुम दोनों में कोई जरा सी शर्म नहीं है, तुम दूसरों का नोट्स कॉपी कर रहे हो और तुम्हें जरा सी फिक्र भी नहीं हो रही। तो मिनातो कहता है कि तुम्हारा काम बहुत ज्यादा क्लीन होता है। वो उसकी जरा सी तारीफ कर देता है और अपना काम पूरा कर लेता है। वहीं नाकिडो खिड़की से मिकातो को देखता है और मिनातो से कहता है कि तुम्हारा भाई आज लेट हो चुका है। मिकातो क्लास में आता है और मिनातो को आवाज देता है और उसे उसकी जिम ड्रेस दे देता है। तो मिनातो को समझ आती है सिर्फ मिकातो इसीलिए लेट हुआ क्योंकि उसने मिनातो की ड्रेस प्रेस करनी थी। वहीं हमें हयातो को दिखाया जाता है। हयातो एक स्कूल techer है, इसलिए वो स्टाफ रूम में बैठ के लंच कर रहा होता है कि उसकी आंख लग जाती है। टीचर्स उसकी तरफ देख रहे होते हैं और उससे पूछते हैं कि ये तुम क्या कर रहे हो। तो हयातो कहता है कि मैं आधी रात तक बच्चों के पेपर्स को डिसाइड कर रहा था, इसलिए मुझे सही तरीके से नींद नहीं आई। हयातो कहता है कि मेरे भाइयों को संभालना और साथ में एग्जाम की प्रिपरेशन करना, दोनों काम एक साथ बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो उसका दोस्त वहीं पे कहता है कि हाँ मुझे पता है कि तुम्हारे भाई तो एक स्कूल में है और एक अभी फर्स्ट ग्रेड में है। हयातो कहता है कि हम अपने पेरेंट्स के बहुत ज्यादा आदी थे, मैं कोई भी काम अपने आप से नहीं करता था, लेकिन जब मेरे पेरेंट्स मरे तो सारी जिम्मेदारी मुझ पर ही आ गई। वो अपने दोस्तों का शुक्रिया अदा करता है। वहीं रात हो जाती है और मिनातो को दिखाया जाता है जो रात के अढ़ाई बजे अपने भाई के पास आता है और बस खड़े होके देखता रहता है। अभी हयातो की आंख खुलती ही है कि सवा सात बज चुके होते हैं। उसे स्मेल आती है तो वो वहां से भागता है हयातो मिनातो को जैसे ही ब्रेकफास्ट बनाते हुए देखता है, वो मिकातो से कहता है कि तुम ये ब्रेकफास्ट नहीं खाओगे, क्योंकि वो ब्रेकफास्ट जला हुआ था। और मिनातो से कहता है तुम मेरा हर काम बढ़ा देते हो। हयातो को ये भी पता चल जाता है कि मिनातो ने ही अलार्म क्लॉक बंद की थी और उस पर चिल्लाना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से वो गुस्से में घर से बाहर चला जाता है। उडो मिनातो से पूछती है कि क्या हुआ है और ये भी कहती है तुम दुखी लग रहे हो। मिनातो कहता है इन सब को छोड़ो, मुझे इलेक्ट्रॉनिक क्लास लेनी है। तो उडो कहती है मुझे तो कराटे क्लास लेनी है, इसलिए मैं और कुछ भी नहीं कर सकती। जब मिनातो स्कूल से घर वापस आ रहा होता है तो वो गाकुतो से कहता है कि ये तुम क्या कर रहे हो, लेकिन वो कहता है कुछ नहीं। मिनातो देखता है कि एक बोर्ड पे फायरवर्क्स के बारे में लिखा होता है। मिनातो कहता है क्या तुम फायरवर्क्स देखना चाहते हो, लेकिन गाकुतो कहता है कि ऐसा नहीं है। मिनातो कहता है मैंने तुम्हें पहले भी ऐसा करते हुए देखा था। गाकुतो कहता है मुझे और कुछ याद नहीं है, बस मुझे इतना याद है कि जब मैं छोटा था तो मेरे मॉम डैड मुझे साथ लेकर जाते थे, लेकिन अब मुझे कोई भी नहीं लेके जाता। गाकुतो कहता है मुझे ऐसा लगता है हम में से किसी ने भी कोई फायरवर्क्स नहीं देखी। मिनातो कहता है चलो चलते हैं देखने के लिए। गाकुतो कहता है लेकिन हयातो तो बहुत ज्यादा बिजी है। तो मिनातो कहता है सिर्फ हयातो तुम्हारा भाई नहीं है, मैं भी तुम्हारा भाई हूँ। मिनातो गाकुतो से कहता है कि बगैर किसी बड़े के तुम अकेले वहां नहीं जा सकते, तुम्हें मुझे साथ लेकर जाना ही होगा। गाकुतो मिनातो का शुक्रिया अदा करता है, जिससे मिनातो उसके गले लग जाता है, क्योंकि मिनातो को कोई भी काम नहीं कहा जाता। मिनातो कहता है ये एक टॉप सीक्रेट होगा जो हयातो को बिल्कुल भी पता नहीं चलना चाहिए, और ये भी कहता है कि अगर तुम मिकातो को बताओगे तो वो भी हयातो को बता देगा। मिनातो सोचता है अगर मैं अकेले गाकुतो को साथ लेकर चला जाऊंगा तो इससे मेरे बड़े भाई मेरी इज्जत करेंगे। मिनातो घर आता है और अपना पिगी बैंक तोड़ देता है, जिससे कुछ पैसे निकलते हैं। गाकुतो कहता है ये कितने पैसे होंगे, तो वो कहता है 200 से 500। लेकिन ये सारी बात मिकातो सुन लेता है, लेकिन वो किसी को कुछ नहीं कहता। मिनातो और गाकुतो ट्रेन में जा रहे होते हैं। मिनातो बहुत ज्यादा खुश होता है, गाकुतो बहुत ज्यादा हैरान होता है। मिनातो कहता है अभी तक फायरवर्क स्टार्ट नहीं हुई। मिनातो कहता है कि जो तुम खाना चाहो और जो तुम खेलना चाहो खेल सकते हो। दोनों मिलके गेम्स खेलने लगते हैं और दोनों कॉटन कैंडी लेकर खा रहे होते हैं और बहुत ज्यादा खुश होते हैं। गाकुतो कहता है कि हयातो बहुत ज्यादा गुस्सा होगा। गाकुतो कहता है कि अगर मैं खो गया तो ये बहुत ज्यादा बेइज्जती की बात है। हयातो घर पे नहीं है। मिनातो आगे पीछे देख रहा होता है, वही हयातो आता है। मिकातो कहता है कि तुम घर आ गए हो, तो हयातो कहता है कि मैं जल्दी से खाना बना देता हूँ, क्या गाकुतो करिश्मा के घर है? मिकातो कहता है अगर तुम कहो तो मैं उसे ले आता हूँ। तो हयातो कहता है दोनों साथ में चलते हैं। जब वो दोनों जाते हैं तो गाकुतो वहाँ पे नहीं होता।
और वो कहते हैं कि वो आज आया भी नहीं है। जब हयातो उडो से पूछता है तो वो कहती है कि वो फौरन स्कूल के बाद भाग गया था। हयातो बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। उस वक्त उन्हें फायरवर्क्स का ख्याल आता है। मिकातो कहता है फायरवर्क्स के बारे में वो दोनों बात कर रहे थे। हयातो कहता है जल्दी से उन्हें ढूंढो। वो बहुत ज्यादा परेशान होता है और ट्रेन में बैठे होते हैं। हयातो कहता है जब मैंने मना किया था तो उन्हें वहां जाने की क्या जरूरत थी। तो मिकातो हयातो को समझाता है कि तुम बहुत ज्यादा बिजी हो, जिसकी वजह से मिनातो तुम पर बोझ नहीं बनना चाहता। वो बेशक मुझसे ग्यारह माह छोटा है, लेकिन फिर भी चाहता है कि वो सारे काम खुद से करे। मिकातो हयातो को समझाता है कि मिनातो की पर्सनैलिटी ऐसी ही है, वो तुम्हारा और गाकुतो का ख्याल रखना चाहता है। उधर हमें ये भी दिखाया जाता है कि गाकुतो गुम हो जाता है और मिनातो भाग के उसे ढूंढ रहा होता है, लेकिन वो किसी से टकरा के गिर जाता है। मिनातो फायरवर्क्स देखता है। वो अपनी मॉम और डैड और अपने भाइयों के बारे में सोच रहा होता है और कहता है मैं कुछ भी नहीं कर सकता। वहीं हयातो आता है और कहता है मैंने तुम लोगों को ढूंढ ही लिया। लेकिन मिनातो परेशान होता है और कहता है कि अब मैं क्या करूंगा, क्योंकि गाकुतो तो खो गया है। हयातो कहता है क्या तुम लोग बेवकूफ हो, और कहता है चलो वापस चलते हैं। मिनातो सॉरी कहता है कि मैंने गाकुतो को खो दिया। वहीं गाकुतो भाग के आता है और कहता है मैंने अभी भाई को देखा है। मिनातो उसे कस के गले से लगा लेता है और सब भाई फायरवर्क्स देखने लगते हैं। हयातो दोनों को कुछ नहीं कहता। गाकुतो कहता है आज मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। हयातो कहता है हम अगली दफा जरूर आएंगे। मिकातो कहता है कि अगर तुम्हारी गर्लफ्रेंड हुई तो फिर तुम क्या करोगे, क्या तुमने शादी नहीं करनी? हयातो कहता है कि हम चारों भाई हैं, कुछ भी हो हम चारों यहाँ वापस जरूर आएंगे। कल सैटरडे है और कल पूरा दिन मेरा रेस्ट का है। और मिनातो से कहता है कि मेरी लॉन्ड्री में हेल्प करना। मिनातो कहता है कि ये सब कुछ तुम मुझ पर छोड़ दो। मिकातो कहता है मैं तुम्हें कपड़े ड्राई करना सिखाऊंगा। लेकिन मिनातो कहता है कि ये काम मैं खुद कर सकता हूँ। इसी की नोक झोंक के साथ हमारा आज का एपिसोड एंड होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।